हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के Pre-Mix में पांच क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे Polity and Governance से, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ईजी और अच्छे क्वेश्चंस भी यहाँ से पूछे जाते हैं, जो कि काफ़ी डिसाइडिंग फैक्टर का रोल प्ले कर सकते हैं कि आप कट ऑफ के इस पार हैं या उस पार। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ, देखते हैं किस लेवल की प्रिपरेशन है आपके prelims 2021 के लिए। तो पहले क्वेश्चन में बात हो रही है National Capital Territory of Delhi Amendment Act of 2021। अब इससे रिलेटेड आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं और पूछा जा रहा है इनमें से कौन-कौन सी करेक्ट है और उसी के चलते आपको चार कोड्स यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। पहली स्टेटमेंट में कह रहे हैं जो आपकी इलेक्टेड गवर्नमेंट रहेगी उन्हें अब यहाँ पर ओपिनियन लेना पड़ेगा ऑफ the lieutenant governor अगर किसी भी तरीके का एग्जीक्यूटिव एक्शन उन्हें लेना है। सेकंड में कह रहे हैं कि जो एक्ट है वो प्रोहिबिट करता है लेजिस्लेटिव असेंबली को कि अब वो रूल्स नहीं बना सकते जिसके चलते वो रेगुलेट करें procedure and conduct of the business in the assembly. और थर्ड में कह रहे हैं इस एक्ट के चलते कहा गया है कि अब जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो कुछ बिल्स को रिजर्व कर सकते हैं जो कि लेजिस्लेटिव असेंबली द्वारा पास किए जाएंगे कि अगर उन्हें लगता है कि वो प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए रखे जाने हैं। तो तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं इस पर्टिकुलर एक्ट से रिलेटेड, current affair related question है आपके लिए, तो करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए जो पहली स्टेटमेंट में बात हो रही है बिल्कुल करेक्टली बताया गया है कि अब जो इलेक्टेड गवर्नमेंट रहेगी वहां पर उन्हें ओपिनियन लेना पड़ेगा लेफ्टिनेंट गवर्नर का अगर उन्हें कोई एग्जीक्यूटिव एक्शन लेना है। बट जो सेकंड स्टेटमेंट में बात हो रही है कि ये एक्ट प्रोहिबिट करता है, तो ये प्रोहिबिट नहीं बल्कि ये अलाउ करता है अब, ठीक है जी, लेजिस्लेटिव असेंबली को कि वो रूल्स बना सकते हैं जिसके चलते जो प्रोसीजर और कंडक्ट है बेसिकली असेंबली का उसे वो मैनेज कर सकें, ठीक है जी। थर्ड में जो कह रहे हैं कि बेसिकली यहाँ पर जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो कुछ बिल्स को रिजर्व कर सकते हैं प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए, तो बिल्कुल करेक्टली बताया गया है। कौन कौन से बिल्स रहेंगे अभी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, तो उसके आधार पर ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। बढ़ते हैं एक्सप्लेनेशन की ओर। तो फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन है, डिफिकल्टी लेवल हम मीडियम कह सकते हैं, किस तरीके से आप करंट अफेयर्स अपने डेली बेसिस पर रिवाइज कर रहे हैं। तो बेसिकली ये जो आपका Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Bill है, ये आपको इंट्रोड्यूस किया गया था लोकसभा में मार्च 15 2021। तो बेसिकली ये जो बिल है ये अमेंड करता है Government of National Capital Territory of Delhi Act of 1991। Important है, आपसे डायरेक्टली यही पूछ लिया जाए कि कौन से बिल को ये अमेंड करेगा या कौन से एक्ट को ये अमेंड करेगा, तो आपको पता होना जरूरी है ईयर के साथ, ठीक है जी। तो बेसिकली ये जो एक्ट है ये प्रोवाइड करता है एक तरीके का फ्रेमवर्क कि किस तरीके से जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहाँ पे वो फंक्शन करेगी और सरकार जो है आपकी National Capital Territory of Delhi की कि वो किस तरीके से काम करेगी। तो बेसिकली अब जो ये बिल आया है आपका अमेंडमेंट बिल है, तो इसके चलते कुछ पावर्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज यहाँ पर अमेंड की गई हैं लेजिस्लेटिव असेंबली और लेफ्टिनेंट गवर्नर की, जो कि हमने अपने क्वेश्चन में भी डिस्कस की, ठीक है जी, कि जैसे कि वहां पर ओपिनियन लेना जरूरी हो गया किसी भी एग्जीक्यूटिव एक्शन से पहले। तो बेसिकली जो हमने बात की कि एक्ट अलाउ करता है लेजिस्लेटिव असेंबली को, सेकंड स्टेटमेंट में जो बात कर रहे थे कि जिसके चलते जो आपके रूल्स बना सकते हैं ताकि रेगुलेट किया जा सके प्रोसीजर और conduct in the business of the assembly.
तो ये बात हमने सेकंड स्टेटमेंट में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो ये बिल प्रोवाइड करता है कि इस तरीके के जो भी रूल्स रहेंगे that they must be consistent with the rules of procedure and conduct of business जो कि आपके लोकसभा का है। ठीक है जी, तो मतलब उसी के आधार पर वो रूल्स एंड रेगुलेशन वहां पर रखे जाएंगे। वहीं बात करें थर्ड स्टेटमेंट के बारे में, जो हमने बात की कि यहाँ पर आपके जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो कुछ बिल्स को रिजर्व कर सकते हैं कि अगर उन्हें प्रेसिडेंट की वहां पर कंसिडरेशन की जरूरत पड़ रही है। किस तरीके के बिल्स रहेंगे, which may diminish the power of high court of the Delhi. Second में कह रहे हैं which the president may be directed to be reserved. Third में कह रहे हैं जो कि डील करेगा with the salary and allowances of the speaker, deputy speaker, members of the assembly and the ministers, या फिर अगर कोई ऑफिशियल लैंग्वेज से रिलेटेड है असेंबली की, या फिर जो national capital of territory of Delhi है उससे रिलेटेड कोई बिल है तो उसे वो वहां पर रोक दिया जा सकता है, मतलब उसे रिजर्व कर सकते हैं कि यहाँ पर प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन लेना जरूरी है। तो इन बिल से रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लिया जा सकता है कि स्टेटमेंट के तौर पे आपको ये स्टेटमेंट दे दी गई हो वहां पर, ठीक है जी। अब आपसे पूछा जाए कि इनमें से कौन कौन से आपके ऐसे बिल्स हैं जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर वहां पर रिजर्व करके रख सकते हैं प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए। ठीक है जी, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आई होप आपने इसको करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बहुत ही सिंपल चीज आपसे यहाँ पर पूछी गई है स्टैट्यूटरी ग्रांट्स के बारे में। फैक्चुअल नेचर ऑफ क्वेश्चन है, तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं और उसी के चलते आपको चार कोड्स यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। पहली स्टेटमेंट देखते हैं, बात कर रहे हैं कि जो आपका आर्टिकल 275 है वो एम्पावर करता है पार्लियामेंट को कि वो basically to make grants to every state, ठीक है जी, कि ग्रांट्स वहां पर प्रोवाइड करें हर एक स्टेट को। सेकंड में कह रहे हैं जो आपके डिफरेंट सम्स हो सकते हैं अलग अलग स्टेट्स के लिए, कि अलग अलग अमाउंट वहां पर फिक्स किया जा सकता है अलग अलग स्टेट्स के लिए। थर्ड में कह रहे हैं ये आपके चार्ज किए जाते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। तो तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आपसे यहाँ पूछा गया है, तो बहुत जल्दी से करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए पहली स्टेटमेंट में जो बात हो रही है कि आर्टिकल 275 एम्पावर करता है पार्लियामेंट को कि वो कुछ ग्रांट्स दें कुछ स्टेट्स को, तो ये तो बात सही है, बट हर एक स्टेट को नहीं देने की जरूरत है, जहां जरूरत लगती है कि यहां इन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करना जरूरी है, सिर्फ उसी स्टेट को देना जरूरी है एज पर आर्टिकल 275। तो कहीं ना कहीं टेक्निकली आपकी स्टेटमेंट गलत होगी। सेकंड और थर्ड में बिल्कुल करेक्टली बताया गया है कि अलग अलग सम फिक्स किया जाएगा, देखा जाएगा किसको कितनी ज्यादा फाइनेंशियल असिस्टेंस चाहिए। जैसे कि अगर आपके टेररिज्म अफेक्टेड एरियाज रहेंगे तो वहां पर ज्यादा फाइनेंशियल असिस्टेंस की जरूरत पड़ेगी कि उस तरीके से वहाँ की इकॉनमी रिवाइव तो नहीं हो रही है। आपके ऐसे नक्सलाइट एरियाज रहेंगे वहां पर ज़्यादा पैसा भेजना पड़ेगा। तो अलग अलग हम कह सकते हैं कि सम आपका रखा जाता है अलग अलग स्टेट्स के लिए और ये आपका कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से चार्ज किया जाता है। तो यहाँ पर आपकी सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है और उसी के आधार पर सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो बेसिक सी बातें की गई थी, फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन था, डिफिकल्ट लेवल हम मीडियम कह सकते हैं, बट मोर और लेस ईजी नेचर का ही आपका क्वेश्चन था ये। तो आर्टिकल 275 हमने बात कर ली है पार्लियामेंट में बेसिकली इसमें क्या पावर रखी गई है कि वो ग्रांट दे सकते हैं स्टेट को जिन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंस की जरूरत है, ना कि हर एक स्टेट को। अलग अलग सम फिक्स किया जाएगा और एक कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से हर साल यहाँ पर चार्ज किया जाएगा। Apart from this general provision constitution में बेसिकली आपके स्पेसिफिक ग्रांट्स की भी बात की गई है ताकि जो आपके शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं किसी भी स्टेट में उनके वेलफेयर को प्रमोट करने की भी बात की जा रही है, ठीक है जी, ताकि उनका जो लेवल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है उसे भी इंप्रूव किया जा सके उन शेड्यूल एरियाज का। तो इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बात की गई है, ठीक है जी। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप आपने इसको करेक्टली मार्क किया हो। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, दोबारा से interesting question, RTI amendment act of 2019। अब देखिए 2021 का अगर आप पेपर दे रहे हैं तो पिछले दो साल के करंट अफेयर्स तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और उसी के आधार पर आपके लिए क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। तो आरटीआई अमेंडमेंट एक्ट 2019 से रिलेटेड आपको दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, पूछा जा रहा है यहाँ पर कौन कौन सी इनकरेक्ट हैं। ध्यान रखना है इसी टर्म्स का कि करेक्ट पूछा गया है या इनकरेक्ट। तो पहली स्टेटमेंट देखते हैं, कह रहे हैं कि it provided that the chief information commissioner and the information commissioner shall hold the office for a term of five years. Second में कह रहे हैं जो आपकी सैलरी, अलाउंसेस या जितनी भी अदर सर्विस कंडीशंस रहेंगी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की, वो आपकी सेम रहेगी to the chief election commissioner. दो स्टेटमेंट्स यहाँ पर दी गई हैं, थोड़ा सोचिए इस अमेंडमेंट एक्ट के बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, बताइए यहाँ पर कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर आपकी दोनों ही स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट हैं, क्यों अभी डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली जो ये आपका RTI right to information amendment bill 2019 का है, इसके चलते जो आपका आरटीआई एक्ट 2005 का है उसमें अमेंडमेंट्स लाई गई हैं। तो बेसिकली इसमें क्या कहा गया है कि जो पहली स्टेटमेंट में भी बात की गई कि यहाँ पर पाँच साल का जो पहले का टर्म फिक्स किया गया था, अब वैसा नहीं है कि इसमें जो आपके चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर रहेंगे या फिर जो आपके इंफॉर्मेशन कमिश्नर रहेंगे वो ऑफिस तब तक होल्ड करेंगे जब तक सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाएगा। जो पहले टर्म फिक्स रखी गई थी पाँच साल की, वो अब बेसिकली चेंज कर दी गई है, वो अब अमेंड कर दिया गया है। वहीं बात करें सैलरीज, अलाउंसेज और अदर सर्विस कंडीशंस के बारे में, तो बेसिकली वो भी जो केंद्रीय सरकार वहां पर प्रिस्क्राइब करेगी उसी के आधार पर चलेगा। इससे पहले क्या था कि जैसे कि हमने सेकंड स्टेटमेंट में बात की कि जो आपके चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर थे उनकी जो सैलरी थी, अलाउंसेज थे, जितनी भी सर्विस कंडीशंस थी वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के से ही मिलती जुलती थी, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये अमेंडमेंट्स ला दी गई हैं। जो स्टेटमेंट्स आपको दो दी गई थी वो आरटीआई एक्ट ऑफ 2005 के आधार पर दी गई थी, बट अब वो चेंजेस आ चुके हैं और यही मेजर चेंजेस हैं जिनके बारे में आपको पता होना जरूरी है। काफी सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था, आई होप आपने इसको करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फोर्थ क्वेश्चन। अब आपसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन सी आपकी जो स्टेटमेंट्स हैं वो इनकरेक्ट हैं with respect to special purpose agencies in urban areas. तो आपको यहाँ तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं और उससे रिलेटेड चार कोड्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछिए, ध्यान रखिएगा। पहले में कह रहे हैं ये आपकी एरिया बेस्ड है ना कि फंक्शन बेस्ड एजेंसीज हैं। सेकंड में कह रहे हैं ये आपकी एस्टैब्लिश की जाती हैं as a statutory bodies by an act of state legislature और as departments by an executive resolution. Third में कह रहे हैं ये आपके सबॉर्डिनेट एजेंसीज की तरह रहेंगी of the local municipal bodies. तो तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट हैं with respect to special purpose agencies जो कि आपके अर्बन एरियाज में स्थापित की जाती हैं। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को।
तो देखिए ये जो पहली स्टेटमेंट बात हो रही है कि आपकी एरिया बेस्ड है, तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत है। बेसिकली एक पर्टिकुलर फंक्शन के लिए ही ये आपकी स्पेशल पर्पस एजेंसीज की स्थापना की जाती है। यूनिफंक्शन जिस यूनिफंक्शनल जिसे हम कहते हैं कि एक पर्टिकुलर फंक्शन रहेगा वही ये एजेंसी कैरी आउट करेगी, एरिया बेस्ड नहीं रहती हैं। सेकंड में बिल्कुल करेक्टली बताया गया है इसे एस्टेब्लिश किया जाता है स्टैट्यूटरी बॉडीज आपके स्टेट लेजिस्लेचर के किसी एक्ट के आधार पर या फिर as a department by an executive resolution, but ये सबॉर्डिनेट एजेंसीज नहीं रहती आपकी लोकल म्यूनिसिपल बॉडीज की। तो यहाँ पर आपकी फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है और उसी के आधार पर ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है जी। तो factual as well conceptual nature का क्वेश्चन था, आपको पता होना जरूरी है कि किस तरीके की बॉडीज रहती हैं। तो यहाँ पर अब स्टेट्स के पास बेसिकली अपनी ही सहूलियत है कि वो सेटअप कर सकती हैं कुछ सर्टेन एजेंसीज ताकि कुछ जो डेजिग्नेटेड एक्टिविटीज़ हैं या फिर कुछ स्पेसिफिक फंक्शंस हैं जो कि बेसिकली उसी डोमेन को बिलोंग करते हैं आपकी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन या म्यूनिसिपैलिटीज़ को, तो उन्हें वो कैरी आउट कर सकें आपके अर्बन गवर्नमेंट्स में। ठीक है जी। तो बेसिकली जैसे हमने बात की कि ये फंक्शन बेस्ड रहेंगी ना कि एरिया बेस्ड, कि वहां पर फंक्शन असाइन किया जाएगा, ये नहीं कहा जाएगा कि इतने एरिया में आपने ये सारी चीज़ें करनी है, एक फंक्शन के ऊपर ये काम करेंगी। किस तरीके की बॉडीज रहती हैं, जैसे आपकी टाउन इंप्रूवमेंट ट्रस्ट हो गए, अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटीज होगी, water supply and sewerage boards हो गए, हाउसिंग बोर्ड्स हो गए, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड्स, तो ये सभी जो आपकी बॉडीज हैं ये आपकी इस तरीके की एजेंसीज रहती हैं। ठीक है जी। और ये जो इनके फंक्शनल बेसिकली जो ये फंक्शनल लोकल बॉडीज रहेंगी, जैसे कि हमने बात की एज अ स्टैट्यूटरी बॉडी भी एस्टैब्लिश की जा सकती है स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा या फिर department by an executive resolution, but जो इनके फंक्शन है वो बेसिकली एज एटोनॉमस बॉडीज की तरह ये डील करेंगी। ठीक है जी, कि मतलब इनका कोई इंडिपेंडेंटली ये काम करेंगी, जो आपकी लोकल अर्बन गवर्नमेंट्स रहेंगी, म्यूनिसिपल बॉडीज रहेंगी, उनसे कोई लेना देना नहीं रहेगा, इंडिपेंडेंटली ही इनका अपना ही काम रहेगा। तो बेसिकली उसी आधार पर देखा जाए तो किसी भी तरीके से ये एक तरीके हम नहीं कह सकते कि ये सबॉर्डिनेट एजेंसीज हैं उन लोकल म्यूनिसिपल बॉडीज के लिए। ठीक है जी। तो ये थी आपकी बेसिक एक्सप्लेनेशन इस क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आज का फाइनल क्वेश्चन। तो यहाँ बात हो रही है कि जो आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जम्मू एंड कश्मीर के, उन्होंने रिसेंटली डिसमिस किए हैं 11 Jammu and Kashmir government employees for alleged terror links with under the provision of the constitution. अब आपको उसी से ही रिलेटेड यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं और उसी के चलते आपको चार कोड्स यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। तो पहली स्टेटमेंट देखते हैं, कह रहे हैं कि जो आपका आर्टिकल 311 है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो डील करता है विद द डिसमिसल, रिमूवल और reduction in the rank of persons जो कि आपके सिविल कैपेसिटीज में एम्प्लॉय किए गए हैं अंडर द यूनियन और स्टेट। सेकंड में कह रहे हैं जो आपका गवर्नमेंट सर्वेंट रहेंगे अगर उन्हें सस्पेंड किया गया है तो बेसिकली जो उन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी प्रोवाइड की गई है आर्टिकल 311 में, तो वो वहां पर उसे क्लेम नहीं कर सकते। थर्ड में कह रहे हैं जो आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉय रहेंगे अगर उन्हें डिसमिस किया जाता है under the provisions of the article 311 part 2, तो वो किसी भी तरीके के ट्रिब्यूनल या कोर्ट को वहां पर अप्रोच नहीं कर सकते। तो यहाँ तीन स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं इस पर्टिकुलर इश्यू से रिलेटेड, तो यहाँ सोचिए थोड़ा इसके बारे में। करंट अफेयर रिलेटेड क्वेश्चन ही आपसे पूछा गया है, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को।
तो देखिए ये आपकी करंट अफेयर की न्यूज़ थी कि जिसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर ने 11 आपकी इन सरकारी एम्प्लॉयज़ को यहाँ पर डिसमिस किया और उसी से रिलेटेड क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है वही हम यहाँ पर डील कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछी गई थी कि इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, तो यहाँ पर आपकी सिर्फ पहली दो स्टेटमेंट्स ही करेक्ट हैं कि पहली बात तो जो आपका आर्टिकल 311 है वही इन सब चीज़ों के साथ डील करता है। फिर दूसरी बात क्या की गई थी कि अगर किसी सरकारी सर्वेंट को सस्पेंड कर दिया जाए तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी उन्होंने 311 में दी गई है वो वहाँ पर उसे क्लेम नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते अभी हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। वहीं जो बात की गई है कि यहाँ पर अगर आप देखें थर्ड स्टेटमेंट तो बहुत ईजिली बता सकते थे कि ये स्टेटमेंट काफ़ी आपकी इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि बहुत ही रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन को दिखाया गया है इस स्टेटमेंट के तौर पे कि अगर किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय को डिसमिस किया जाता है इन प्रोविजंस के आधार पर तो वो किसी भी ट्रिब्यूनल या कोर्ट को अप्रोच नहीं कर सकते। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। जो भी स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल रहेगा या यूनियन गवर्नमेंट के केस में आपका जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल रहेगा या कोई भी कोर्ट रहेगा तो वहाँ पर डेफिनेटली वो अप्रोच कर सकते हैं कि जी हाँ उन्हें इस तरीके से वहाँ से निकाल दिया गया है या इस तरीके से डिसमिस कर दिया गया है, तो क्या कॉजेज हैं उस पर फाइट पूरा वो कर सकते हैं। ठीक है जी, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा आपको देखना था कि कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन किस आधार पर यहाँ पर लिखे गए हैं। तो पहली दो स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट है तो उसी के आधार पर यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा। तो जैसे कि हमने बात की जो सस्पेंशन वाली बात थी, तो मेन चीज़ क्या है, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो आपका एक केस था Bant Singh versus the state of Punjab, उसमें क्लियरली कहा था कि अगर किसी व्यक्ति को सस्पेंड किया जाता है किसी भी सर्विस से, ठीक है जी, तो जो सस्पेंशन है उसका मतलब क्या है कि ना ही उन्हें डिसमिस किया गया है, ना ही उन्हें रिमूव किया गया है, ना ही उनके रैंक में रिडक्शन आई है। तो बेसिकली जो 311 हमारा आर्टिकल है उसमें जो बात की गई है डिसमिसल की, रिमूवल की या रिडक्शन इन रैंक, तो बेसिकली ये उन क्राइटेरियाज को मीट ही नहीं कर रहा है कि सस्पेंड किया गया है, इन तीन चीज़ों के बारे में बात नहीं की गई है। तो वहां पर जो 311 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी प्रोवाइड की गई है तो वो वहां पर उसे क्लेम नहीं कर सकते, और यही चीज़ आपकी स्टेटमेंट उसमें भी पूछी गई थी। ठीक है जी, सेकंड स्टेटमेंट में तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है आपकी इस क्वेश्चन से रिलेटेड। वहीं बात करें आपके Shyamlal versus the state of UP, ठीक है जी, तो इसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने आपके कहा है कि जो आपकी कंपलसरी रिटायरमेंट है तो बेसिकली उसमें भी आपका फ़र्क रहता है कि ना उसमें डिसमिसल किया जा रहा है, ना ही रिमूवल किया जा रहा है, ना ही किसी तरीके के आपकी रैंक रिडक्शन की जा रही है। बेसिकली उन्हें कहा जाता है कि आप रिटायर हो जाइए, जो जो आपके प्रोविजंस हैं वहाँ पर आपके पूरे रहेंगे। तो यही चीज़ें आपकी पूरी पूरी बताई गई हैं और इसी में भी आपका 311 एप्लीकेबल नहीं रहता। तो सिंपल से क्वेश्चन थे, I hope आपने करेक्टली मार्क किया हो। तो आज के पाँच क्वेश्चन यहीं खत्म होते हैं। तो I hope आप में से सभी ने फाइव आउट ऑफ फाइव यहाँ पर स्कोर किया हो, बट स्टिल जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए और इसी तरीके से रेगुलरली इस इनिशिएटिव को फॉलो करते रहिए। prelims का समय नज़दीक आ रहा है, कुछ ही दिन बचे हैं आपके पास, तो अब जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि अब रिवीजन का समय है और प्रैक्टिस से बढ़िया रिवीजन तो किसी और फॉर्म में हो ही नहीं सकती, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप बार बार क्वेश्चंस लगाते रहेंगे उतनी चीज़ें आप बार बार रिवाइज करते रहेंगे और वैसे ही आप रिटेन भी कर पाएंगे उन्हें एग्जामिनेशन तक। ठीक है जी, इसी के लिए।
हमने आपकी Pre-Mix रिवीजन सीरीज भी निकाली है जिसमें तीन क्वेश्चंस आपके डेली पूछे जाएंगे पुराने Pre-Mix से। ठीक है जी, सिलेबस आपको एक दिन एडवांस में दिया जाएगा, जैसे कल आपको पॉलिटी का सिलेबस दे दिया गया था कि अक्टूबर और नवंबर के जो Pre-Mix हैं जो कि हमारे प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, आप वहां जाके देखिए, कंपाइल्ड फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। अब यहाँ पर जो तीन क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है जी, अब जो कोई भी इन तीन क्वेश्चंस जो रिवीजन क्वेश्चंस हैं इन्हें करेक्टली आंसर करेगा तो उन्हें मिलेगा अमेजॉन का गिफ्ट कार्ड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। ठीक है जी, तो यहाँ पर आपको एक ही कमेंट में अपना आंसर सबमिट करना है अपनी ईमेल आईडी के साथ। तो किस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये हमारी प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर आप जा सकते हैं, फ्री एनरोलमेंट का यहाँ पर ऑप्शन है, सारे आपके Subject wise Pre-Mix यहाँ पर कंपाइल्ड फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, पीडीएफ्स भी सबकी अवेलेबल हैं। ठीक है जी, तो आज का आपका पॉलिटी का Pre-Mix रिवीजन शुरू करते हैं। तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, अच्छे से वीडियो पॉज करके हर एक क्वेश्चन को पढ़िएगा, करेक्टली आंसर अपना एक ही कमेंट में तीनों क्वेश्चंस का आंसर अपनी ईमेल आईडी के साथ वहां पर लिख दीजिएगा। ठीक है जी, जिस तरीके से आर वन आपका क्वेश्चन वन हो गया, are to, are three और तीनों के आंसर और साथ में अपनी ईमेल आईडी एक ही कमेंट में एक साथ लिखिएगा। जो सबसे पहले कमेंट करेगा उसे वो गिफ्ट कार्ड मिलेगा। ठीक है जी, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है six schedule of the constitution, इससे रिलेटेड आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं, आपसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी इनकरेक्ट है। यहाँ पर तो चार स्टेटमेंट दी गई हैं। ठीक है जी, देख लीजिए अच्छे से, और आपको उसी के चलते चार कोड्स यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। वीडियो पॉज कीजिए, अच्छे से क्वेश्चन देखिए और करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Are to में बात हो रही है कि आपको कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बॉडी आइडेंटिफाई करनी है कि कौन सी बॉडी के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। और यहाँ पर चार ऑप्शंस में आपको बॉडीज दी गई हैं, जैसे कि ऑल इंडिया हैंडीक्राफ्ट्स बोर्ड हो गया, टैरिफ कमीशन हो गया, national productivity council, central mine planning and design institute limited. तो ये चार बॉडीज हैं, आपको बताना है इन तीन स्टेटमेंट्स के आधार पर कौन सी बॉडी के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। आर थ्री क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर आपको कुछ पेयर्स दिए गए हैं, ठीक है जी, कमी या तो कमीशन है या कमेटी है, और क्या उन्होंने काम किया। अब आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन कौन से पेयर्स आपके करेक्टली मैच्ड हैं। तो चार ऑप्शंस हैं, उसी के चलते चार कोड आपको यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। तो वीडियो पॉज करके करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए और एक साथ तीनों क्वेश्चंस का आंसर अपनी ईमेल आईडी के साथ पोस्ट कीजिए कमेंट बॉक्स में। कल के Pre-Mix रिवीजन सीरीज के बारे में बात कर ले तो हिस्ट्री में आपके तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है जी, पहला क्वेश्चन आपका भगत सिंह से रिलेटेड था जिसमें आपकी बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन थी, सेकंड, थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट यहाँ पर आपकी करेक्ट है। वहीं बात करें जिसमें आपको फ्रीडम फाइटर आइडेंटिफाई करने के बारे में बात की गई थी, तो यहाँ पर झलकारी बाई के बारे में बात हो रही थी। ठीक है जी, वहीं बात करें थर्ड स्टेटमेंट में जहां पर आपको इस पुरस्कार से रिलेटेड बात हो रही थी, इस अवार्ड से रिलेटेड बात हो रही थी, तो यहाँ पर आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी थी, तो यहाँ पर आपकी स्टेटमेंट वन और टू इनकरेक्ट थी। तो काफ़ी सिंपल से क्वेश्चन पूछे गए थे। और यहाँ पर जो सुमित रायचंद हैं इन्होंने सबसे पहले B C B correct option यहाँ पर मार्क की थी और अपनी ईमेल आईडी के साथ ही आंसर यहाँ पर पेस्ट किया था। ठीक है जी, वहीं अद्वैता कश्यप ने भी बहुत अच्छा अटेम्प्ट है यहाँ पर, बट काफ़ी नेक टू नेक था और साथ के साथ इन्होंने ईमेल आईडी भी अपनी पोस्ट यहाँ नहीं की थी। अनुराग नाथ ने भी यहाँ पर अटेम्प्ट दिया है, ठीक है जी, अपनी ईमेल आईडी के साथ। अनुराग हमारे काफ़ी समय से फॉलोअर करते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पर हेमंत कुमार जी ने भी आपके B C B correct option post की थी, बट थोड़ा समय ले लिया इस चीज़ के लिए। तो जितना ज़्यादा आप रिवाइज करते रहेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए बेहतर रहेगा। और सेम यही चीज़ आपके सुमित जी को यहाँ पर भेज दिया गया है अमेजॉन का गिफ्ट कार्ड। ठीक है जी। अब कल के बारे में बात करें तो कल आपका इकोनॉमी का Pre-Mix रहेगा, जिसमें आपकी Pre-Mix रिवीजन में अक्टूबर और नवंबर के जो आपके Pre-Mix हैं जो कि हमारे प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, तो ये आप जाके देखिए, अच्छे से पढ़िए, सबकी पीडीएफ्स आपकी कंपाइल्ड फॉर्मेट में अवेलेबल है वहाँ पर। ठीक है जी। इसके अलावा एक और पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन, बैच फाइव हमारा लॉन्च कर दिया जा चुका है, जिसमें आपका पीसीएम बैच है जो कि जीएस कंपोनेंट के लिए है। फिर आपके इंडिविजुअल जीएस सब्जेक्ट कोर्सेज सबसे पहली बार अवेलेबल हुए हैं। फिर आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट के हैं पीएसआर और सोशियोलॉजी, फिर आपका एसए कंपोनेंट का कोर्स है जो कि मेन आंसर राइटिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और फिर यहाँ पर कुछ कॉम्बोज भी अवेलेबल हैं। सारी डिटेल्स हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है। आपकी कोई भी क्वेरीज आप हमें कॉल कीजिए, हम पूरी कोशिश करेंगे आपकी हर एक क्वेरी को रिजॉल्व करने की। सो, इसी तरीके से इस इनिशिएटिव को फॉलो करते रहिए और अपनी prelims की प्रिपरेशन को और ज़्यादा बेहतर बनाइए। That will be all, all the very best and have a good one.